Good morning all of you. Today I am discussing damped free vibration with viscous damping. तो ये अक्सर एग्ज़ाम में आता है कि डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशन क्या होता है और इसके लिए इक्वेशन डिराइव करिए। वो इक्वेशन जनरल इक्वेशन फॉर्म करना पड़ता है हमको एग्ज़ाम में यहाँ पर डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशन के लिए। तो देखिए वन बाय वन हम स्टेप्स को समझेंगे कि इस पूरे प्रोसेस में क्या करते हैं। सबसे पहले देखिए, एक हमने यहाँ पर मास लिया है, एक ब्लॉक लिया है, ठीक है, जिसका कुछ मास होगा, मास एम एज्यूम कर ले रहे हैं हम कि मास एम का ये कोई ब्लॉक है और इसकी स्टिफनेस जो है, जिससे कनेक्टेड है जिस स्प्रिंग से, उसकी स्टिफनेस के है और एक डैम्पर लगा हुआ है, डैम्पर सी। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि डैम्पर क्या होता है। डैम्पर का <clears throat> डैम्पर समझने के लिए आप सबसे बेहतर तरीका ये है कि डैम्पिंग करता क्या है कि जैसे मानिए आप साइकिल चला रहे हैं तो जब आप ब्रेक लगाते हैं, इंस्टेंट नहीं, जब धीरे धीरे ब्रेक लगाते हैं तो आप एक हल्का सा अनुभव करते हैं कि वो साइकिल कुछ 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 देर बाद जा कर के थोड़ी थोड़ी दूर जा कर के वो मतलब रुक जाती है। तो एक फोर्स लग रहा होता है जो उसको वहाँ पे रोकने में हेल्प करता है। ठीक उसी प्रकार डैम्पर भी है। तो <clears throat> यहाँ पर एक डैम्पर लगा हुआ है और एक स्प्रिंग लगी हुई है। स्प्रिंग का यूज़ जो है हम अगर बिल्डिंग के फॉर्म में देखें कि जैसे कोई बिल्डिंग है, दस फ्लोर की बिल्डिंग है, तो स्प्रिंग का काम क्या होता है, स्प्रिंग का बिहेवियर ठीक वैसा ही होगा जो कॉलम का बिहेवियर होता है बिल्डिंग के अंदर अर्थक्वेक आने पर। ठीक है, जब अर्थक्वेक आएगा तो जो काम हमारा कॉलम करता है ठीक वही काम यहाँ पर स्प्रिंग करेगी। ठीक है, तो मतलब एक प्रकार से आप ये समझ सकते हैं कि बिल्डिंग को हो डक्टिलिटी प्रोवाइड करेगी। ठीक है, कि बिल्डिंग का बिहेवियर जो है वो डक्टाइल बिहेवियर हो। स्प्रिंग कुछ इसी तरह बिहेव करेगी यहाँ पर। तो देखते हैं पहले, सबसे पहले हमने इस फिगर में जो स्प्रिंग लगी है, जो डैम्पर लगा है, इसको एक इनिशियल डिस्प्लेसमेंट हमने x दे दिया है। जैसे ही हम इनिशियल डिस्प्लेसमेंट x देंगे, सेकंड पोजीशन पे ध्यान दीजिएगा, जैसे ही इनिशियल इनिशियल डिस्प्लेसमेंट x देंगे तो x देने के बाद हमने इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया है। तो जैसे फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो आप जानते हैं कि जब कि जब सिस्टम डिस्प्लेसमेंट देंगे यानी कि कुछ ना कुछ हम उस पर फोर्स लगाए हैं, ठीक है। तो जब <clears throat> पूरे सिस्टम का जब फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो स्प्रिंग की वजह से स्प्रिंग फोर्स लगेगा, ठीक है, रिस्टोरिंग फोर्स जिसको बोलते हैं K into X, damping force लगेगा सी इंटू एक्स डॉट, ठीक है, और इनर्शिया फोर्स लगेगा in opposite in the direction of the motion, that's M into X double dot, ठीक है। ये तीन प्रकार के फोर्स यहाँ पे काम करेंगे। अच्छा देखिए, इस तरफ हमने लेफ्ट साइड में जो है एक्स जो है वो डिस्प्लेसमेंट है, एक्स डॉट जो है वो वेलोसिटी है, और एक्स डबल डॉट जो है वो एक्सेलरेशन है, ठीक है। यहाँ पर नीचे हमने सब चीज़ें को डिस्क्राइब कर दिया है। एम जो है मास ऑफ द बॉडी है, K stiffness of the spring है, सी जो है डैम्पिंग कोफिशिएंट है, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले चूंकि हम बात कर रहे हैं डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशन की, तो समझेंगे कि डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशन क्या होता है। Damped free vibrations are those vibrations which decreases with respect to time. तो डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशंस का सीधा तात्पर्य है कि ऐसा वाइब्रेशन जो टाइम के साथ जो है धीरे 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 रिड्यूस होता जाए, ठीक है, कम होता जाएगा। तो अब चूंकि सिस्टम के ऊपर तीन फोर्सेस लग रहे हैं और तीनों फोर्सेस मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे हैं, देखिए अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो अब हम सिस्टम के ऊपर जो है इन तीन फोर्सेस को लेकर के डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे। डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल क्या होता है, इसके लिए आप हमारा पुराना वीडियोस देख सकते हैं, उसमें सीधे आपको डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल मिल जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> according to D'Alembert principle, inertia force plus external force is equal to now zero. तो यहाँ पर हमने M X double dot plus C into X plus K X is equal to zero लिया है। अब एक्स डबल डॉट को आप M into D square X upon D T square लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसा लिखने का पर्पज़ हमारा ये है कि हम इस तरह क्यों लिख रहे हैं। पर्पज़ ये है कि <clears throat> इस फॉर्म में कन्वर्ट करने से हम इसको एक मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारा कन्वर्जन कर रहे हैं। अदरवाइज़ आप देखे होंगे कि हमने बहुत सी जगह पे जब हम इस इन चीज़ों को single degree of freedom, two degree, two degree of freedom या मल्टीपल डिग्री ऑफ फ्रीडम को लेकर के सॉल्व करते हैं तो इस प्रकार मैथमेटिकल फॉर्म में चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। तब हम मैट्रिक्स फॉर्म में या फिर आप देखे होंगे डायरेक्टली कभी कभी पुट करके भी फाइंड आउट कर लेते हैं वैल्यू को, बट यहाँ पर हमको इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो m d square x upon d t square plus c d x upon d t plus k x is equal to zero. Now that's equation number one A, sorry equation number A. अब चूँकि इक्वेशन नंबर ए जो है वो एक प्रकार से लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है और वो भी सेकेंड ऑर्डर का, तो इस <coughs> its solution can be written as x is equal to e पे पावर एस टी। ठीक है, इसको हमने इक्वेशन बी, बी कहा है। अब इक्वेशन बी को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू टी, तो x dot is equal to, x dot मतलब velocity is equal to S E पे पावर एस टी हो जाएगा। अगेन डिफ्रेंशिएट किया है हमने with respect to t, then x double dot is equal to s square e पे power S t. If we put the value of x, x dot and x double dot in equation number A, so we get ms square plus cs plus k is equal to 0. Equation number C. Equation number C is called as characteristics equation of the damped free vibration system. ठीक है, और जो इक्वेशन नंबर सी है, इसी इक्वेशंस को लेकर के हमने श्रीधराचार्य का रूल्स लगाया है और यहाँ पर एस वन और एस टू की दो वैल्यू हमको मिल जाएगी। एस वन कॉमा देकर के हमने टू भी लिख दिया है, एस वन कॉमा टू, तो आप एस वन एस टू अलग अलग भी लिख सकते हैं जैसा आपको सूटेबल लगे। तो ये श्रीधराचार्य का सिंपल फार्मूला जो आप पढ़े होंगे, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a लगाया है। ठीक है, तो इसको आप लगा करके इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और आएगा, x equal to ई पे पावर एस वन टी और x बराबर ई पे पावर एस टू टी। ठीक है, तो एस वन एस टू क्या है, it's a displacement value है। तो इस सबको ले करके हमको फाइनली एक जनरलाइज इक्वेशन फॉर्म करना है। ठीक है, तो जनरलाइज इक्वेशंस का मतलब क्या है और हम क्यों फॉर्म कर रहे हैं यहाँ पर, तो पहला पर्पस तो ये समझना होगा कि जनरलाइज इक्वेशन की क्या ज़रूरत पड़ रही है। जनरलाइज इक्वेशंस की हमें इसमें ज़रूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि हमको यहाँ पर x और एस वन एस टू के बीच जो है एक इक्वेशन फॉर्म करना है, ठीक है, तो इसके लिए हमको ये जनरलाइज इक्वेशंस यहाँ पे बनाना पड़ेगा। तो डायरेक्टली हमने x is equal to A E S one A sorry x is equal to A E पे power S one T plus B E पे power S two T form किया है, ठीक है। तो इन दिस प्रोसेस हम टोटली कर क्या रहे हैं इसको समझना होगा। तो with the help of displacement value, जो भी हमारे पास डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू हो रही है, ठीक है, सिस्टम में जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसके, उसको ले करके, हाँ, हम क्या कर रहे हैं, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं इस पूरे इक्वेशन में। तो अगर हम इस, इसका पूरा का समरी बनाते हैं कि क्या समरी निकल के आ रही है, ठीक है, तो समरी समझने के लिए सबसे पहले आप ये समझ लिए कि एक सिस्टम था, सिस्टम में डैम्पर लगा था, स्प्रिंग लगा था, जो भी था, उससे हमने पहले सबसे पहले क्या किया, उस पर लगने वाले फोर्सेस को देखा, कौन-कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, उस फोर्सेस के हेल्प से हमने डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल लगाया, ठीक है। तो सबसे पहले सिस्टम, सिस्टम में क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ। डिस्प्लेसमेंट होने की वजह से चूँकि वो डायनेमिक मोशन में आ गया और डायनेमिक मोशन में आया तो हमने उस पर डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल लगाया। फिर डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल के से लगाने के बाद क्या किया, एक इक्वेशन फॉर्म किया और उस इक्वेशंस चूँकि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म किया, फिर उसका सॉल्यूशंस देखा और उस, उस, उसके हेल्प से उसको डिफ्रेंशिएट किया दो बार, ठीक है, और S one S two find out किया हमने। तो अच्छा, एक चीज़ हमने देखिए नीचे भी दिखाया है, इस चीज़ को कुछ लोग इस तरह से भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कुछ लड़कों को दिक्कत होती है कि कैसे हम उसको आ, आ, समझने में, तो देखिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा आपको दूसरे वे से भी करके दिखा दिया है। जैसे M X double dot plus C X plus K X equal to zero, ये जो वैल्यू थी इसमें हमने एम से डिवाइड कर दिया, ठीक है ना। तो इसमें एम से जब डिवाइड किया तो एक्स डबल डॉट को D square X upon D T square पहले लिखा, C into D X upon D T plus K X equal to zero now. अब जब एम से डिवाइड किया तो इक्वेशन नंबर वन फॉर्म हुआ। अब इक्वेशन नंबर वन जब फॉर्म हुआ, ठीक है, तो इक्वेशन नंबर वन बनाने के बाद जो है उसको हमने X square plus B X plus C X के फॉर्म में रख दिया, यानी कि के बाई एम को सी ले लिया और इधर सॉरी के बाई एम को सी ले लिया, सी बाई एम को हमने बी ले लिया, d x upon d t को एक्स फॉर्म में लिख दिया, और यहाँ पे d square x upon d t square को दैट्स एक्स स्क्वायर। तो ये सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन बना दिया। और उसके बाद x is equal to, इसका सॉल्यूशन चूंकि x is equal to e पे पावर एस टी होगा, तो d x upon d t क्या हो गया, एस ई पे power S T, S, S बाहर आ जाएगा, ठीक है। फिर ई तो कांस्टेंट है, ई तो उसी हिसाब से इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया। फिर d square x upon d t square जब निकाला तो यहाँ पे s square e power s t हो जाएगा। अब दोनों वैल्यू को हमने जो है पुट कर दिया, ठीक है। जब हम पुट करेंगे तो ई पे पावर एस टी की कॉमन ले लिया और अंदर जो है ब्रैकेट में आ जाएगा s square plus c by m into s plus k by m equal to zero ना, ठीक है। अब इसको <clears throat> और सिंपल करने के लिए आप इसमें एम से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो m s square plus c into s हो जाएगा, ठीक है, plus k is equal to zero. इसके लिए हमने फिर लिख दिया minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a लगा दिया, तो ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो आप जैसे चाहें वैसे समझ सकते हैं इसको, चाहे ये यूज़ कर लीजिए चाहे वो यूज़ करिए, ऊपर वाला चीज़ एक ही है, बस यहाँ पे थोड़ा सा हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया था, ठीक है। तो इस, इसके हेल्प से जो है आप एक डैम्प्ड फ्री वाइब्रेशंस के लिए और विस्कस डैम्पिंग के लिए इक्वेशंस फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। आ, इसमें जो चीज़ें आपको याद करने लायक है या समझने लायक जो चीज़ें हैं उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, फोकस करिएगा कि पहली चीज़ तो x यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है, x डॉट वेलोसिटी है और x डबल डॉट जो है वो एक्सेलरेशन है, ठीक है। दूसरी चीज़, जो इक्वेशन जब भी फॉर्म करिएगा तो ये इस बात का ध्यान रखिएगा कि मोशन की डायरेक्शन जो है वो डाउनवर्ड होगी, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में ही मोशन की डायरेक्शन होगा, सिस्टम मूव करेगा। और उसके ठीक जो रेस्टोरिंग फोर्स होता है, जिसको हम स्प्रिंग फोर्स बोलते हैं, वो हमेशा उसके अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहा होगा। डैम्पिंग फोर्स जो है C into x dot, C जहाँ पे डैम्पिंग कोफिशिएंट होता है, ठीक है, डैम्पिंग कोफिशिएंट जो है उसको सी से डिनोट करते हैं, और सी सी जो होता है वो क्रिटिकल डैम्पिंग होता है। अगर डैम्पिंग रेशियो की बात करेंगे हम तो वो सी अपॉन सी सी होगा। इस चीज़ों को भी याद रखिएगा। और इनर्शिया फोर्स जो होता है that's m x double dot, mass times acceleration उसको बोलते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा कि इनर्शिया फोर्स जो होता है वो मास टाइम एक्सेलरेशन होता है, ठीक है।
तो इसको लेकर के हमने जो है इक्वेशन जो बनाया है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और आपको बता दें कि हमारा जो ये आप डेरिवेशन देख रहे हैं यहाँ पर, that's according to D'Alembert principle, summation of inertia force plus external force, इसका पूरा का पूरा डेरिवेशन डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल का एक, हमने करीब पंद्रह दस पंद्रह मिनट का एक वीडियो बनाया है इस पर कि डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल क्या है, ठीक है ना। तो वो आप देख ज़रूर देखिए इसको समझने के लिए, it's very helpful for you, ठीक है। Okay, thank you.